क्या आप या आपका कोई फ्रेंड फेसबुक, इंस्टाग्राम या टिंडर को यूज करता है? अगर हाँ तो आज की जो ये वीडियो है ये आपके ना दिमाग को खोल देगी, बिकॉज आपको समझ आ जाएगा कि आज इन प्लेटफॉर्म्स पे चल क्या रहा है। और बहुत सीरियस इश्यू को हम डिस्कस करने वाले हैं, तो इस वीडियो को आपको देखना भी जरूरी है, इस वीडियो की इंफॉर्मेशन को शेयर करना भी जरूरी है, जिससे लोग सतर्क हो पाए। आपके फैमिली में अगर बच्चे हैं और वो इन प्लेटफॉर्म्स को यूज कर रहे हैं तो आज ही आपको इस इंफॉर्मेशन को उन तक पहुंचाना जरूरी है। देखिए चल क्या रहा है, जहां पर फेसबुक और इंस्टाग्राम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, जो टिंडर है ये डेटिंग ऐप है, वो करते हैं ना लेफ्ट राइट होता है, पता नहीं क्या होता है। अब यहां पे जो ये हम डिस्कशन कर रहे हैं, इन तीनों ही प्लेटफॉर्म्स को हम क्यों डिस्कस कर रहे हैं मैं आपको बता देता हूं। जरा सोचिए, आज की डेट में एक लड़का एक लड़की से बात करना शुरू करता है किसी भी प्लेटफॉर्म से, फेसबुक, टिंडर, इंस्टाग्राम से कहीं से भी मिलते हैं और बात करना शुरू करते हैं। बातचीत गहरी हो जाती है, एक दूसरे को पसंद करने लगते हैं। फिर वो थोड़ा सा कहते हैं ना शाम को मूड बनता है, बातें कर रहे हैं अलग अलग तरीके की, वो सब रिकॉर्डिंग हो रही है। अब कभी किसी लड़के ने अपनी कोई पिक्चर भेज दी, लड़की ने अपनी कोई पिक्चर भेज दी, अगर वो थोड़ा सा ऐसे इमोशनल या रोमांस वाले सिचुएशन में जा रहे हैं तो अपनी वो अलग अलग तरीके की तस्वीरें भी भेज देते हैं, फिर मिल भी लेते हैं। अब सोचिए मिलने के बाद हो क्या रहा है, मिलने के बाद जो लड़का लड़की हैं वो इंटीमेट हो जाते हैं और वहां पे जो भी उन्होंने परफॉर्म किया वो सब कैमरे पे आ जाता है। अब यहां तक तो आपको लग रहा होगा कि कोई बड़ी बात नहीं हुई, और ये सब यहां पे आज से नहीं काफी टाइम से चल रहा है। बट क्या आपको ये पता है ये सब जानबूझकर हो रहा है? क्या आपको ये पता है पीछे गैंग्स इन्वॉल्व हैं जो इस जो ये पूरी एक्टिविटी हो रही है इसे अंजाम दे रहे हैं? हो क्या रहा है, लेट मी टेल यू. लड़का लड़की से मिलता है इन प्लेटफॉर्म्स के थ्रू, उसे लगता है लड़की बिल्कुल जेन्युइन है, प्रोफाइल बिल्कुल जेन्युइन लग रही है। उसके बाद ठीक है प्यार मोहब्बत वाली बातें हुई, इंटीमेट हुए, सब कुछ हुए, इनकी एक वीडियो रिकॉर्ड हो गई। अब होता क्या है, वीडियोस बनने के बाद लड़की का कोई अता पता नहीं, कौन थी लड़की, कहां थी, कहां चली गई, लड़के को नहीं पता। बट लड़के के पास दो दिन बाद, तीन दिन बाद कॉल आता है कि भाई हम तुम्हारे को कुछ वीडियोस भेज रहे हैं तुम्हारी, पहले इन्हें देख लो। अब लड़का जब वीडियोस देखता है वो हैरान हो जाता है कि भाई ये वीडियोस इन लोगों के पास आई कहां से। और उसके बाद उस लड़के को बोला जाता है कि आपकी अगर आप ये वीडियोस चाहते हैं आपकी फैमिली तक ना पहुंचे, या आपके फेसबुक पे हमने देख लिया आपके साढ़े तीन सौ फ्रेंड्स हैं, इन साढ़े तीन सौ, साढ़े तीन सौ लोगों को हम आपकी ये वीडियोस पर्सनली भेज देंगे, और अगर आप चाहते हैं कि हम ना भेजें तो हमें इतने पैसे दे दो, हमें इतने पैसे चाहिए, इतने पैसे दे दो। अगर आपने नहीं दिए तो ये वीडियोस पहुंच जाएंगी। लोग क्या करेंगे, लोग ये पैसे देते जा रहे हैं।
और ये गैंग्स जो है ना, ये बढ़ते जा रहे हैं, इसमें एक्टिविटीज बढ़ती जा रही हैं। जो ह्यूमैनिटी की लास्ट स्टेज थी ना, हम वहां पे पहुंच गए हैं। देखो प्रोस्टिट्यूशन भी जो है ना, इससे भी एक लेवल का ऊपर का काम हो रहा है, जिसे हम सेक्सटॉर्शन बोलते हैं। एक्सटॉर्शन का मतलब होता है फिरौती मांगना, सेक्सटॉर्शन का मतलब होता है सेक्सुअल एक्ट के तहत फिरौती मांगना। अब यहां पर क्या है, ये लड़के को बड़ा सोचता है वो कि मेरी बदनामी हो जाएगी, मेरी वीडियोस लोगों के पास चली जाएंगी, वो मेरे बारे में क्या सोचेंगे, वो पैसा देना शुरू करता है। अभी रिसेंटली एक ऐसा ही केस आया है बैंगलोर के अंदर, 26 साल के लड़के ने सुसाइड कर लिया। अविनाश बीएस नाम है लड़के का, आप गूगल भी कर सकते हो। इस लड़के ने सुसाइड कर लिया। हुआ क्या, इस लड़के की मुलाकात होती है एक लड़की से फेसबुक पे, जिसका नाम वहां पे लिखा हुआ आता है, एक्चुअल नाम क्या है किसी को नहीं पता, नाम लिखा आता है नेहा शर्मा। अब जब ये नेहा शर्मा नाम लिखा हुआ आता है, ये इससे बात करता है, बातें होती हैं, कॉन्फिडेंस में आ जाते हैं एक दूसरे के, फिर मिलते हैं, और मिलने के बाद जैसे मैंने आपको एग्जैक्टली बताया कि इंटीमेट हुए, वीडियोस बन गई, और उसके बाद इस लड़के को कांटेक्ट करते हैं कुछ लोग, और एक नहीं चार पांच अलग-अलग लोग इससे कांटेक्ट करते हैं एक ही गैंग के, और पैसे मांगते हैं। ये लड़का पैसे दे भी देता है, पैसे खत्म हो जाते हैं तो अपने फ्रेंड से पैंतीस हजार रुपए लेके इन लोगों को देता है, और इतना मेंटल टॉर्चर में आ जाता है क्योंकि ये लोग मानते नहीं है, ये और पैसे की डिमांड करते हैं। और लड़के को जब लगता है कि मैं और नहीं कर सकता, ये लड़का सुसाइड कर लेता है। एमबीए किया हुआ था इस लड़के ने, एमबीए मतलब पढ़ा लिखा लड़का था, और पढ़ा लिखा होने के बावजूद ये सब हुआ इसके साथ। लड़का मर जाता है, मर गया जी, डेड हो गया, सुसाइड कर लिया। 23 मार्च को इस लड़के ने आत्महत्या कर ली, अभी 2021 की ही बात है, रिसेंट केस। अब 23 मार्च को मरने के बाद भी ये जो लोग हैं मानते नहीं है। इस नेहा शर्मा का मैसेज जाता है इस अविनाश की बहन के पास, सिस्टर के पास मैसेज जाता है फेसबुक पे कि अविनाश मेरे से बात नहीं कर रहा है, मेरा फोन नहीं उठा रहा है, मेरी बात करा दो। अब इसकी सिस्टर को तो लगता है कि सारे तो फ्रेंड्स को पता लग गया कि इसने सुसाइड कर लिया, ये लड़की है कौन। और फिर इसकी सिस्टर के पास कॉल्स आते हैं इन लोगों के, यहीं से अलग-अलग चार पांच लोग जो कहने को इस लड़की के मैनेजर हैं, इनके फोन आते हैं कि हमें पैसे चाहिए। अब ये लड़की इंटेलिजेंट होती है, ये जाके पुलिस स्टेशन में कंप्लेंट कर देती है कि भाई ऐसे ऐसे ब्लैकमेल किया गया मेरे भाई को और उसने सुसाइड कर लिया। अब पुलिस इन्वेस्टिगेशन शुरू करती है। जब पुलिस इन्वेस्टिगेशन शुरू करती है, बिकॉज मामला सेक्सटॉर्शन का है, एक्सटॉर्शन बहुत बड़ा क्राइम है, उसके बाद पुलिस जब जांच पड़ताल शुरू करती है, पता लगता है ये अकेला केस नहीं है बैंगलोर का। बैंगलोर में एक चौवन साल के इंसान को, 54, आप जरा सोचिए, चौवन साल का बिजनेसमैन, उसके साथ भी सेक्सटॉर्शन किया गया। अब आप इस इंसान के करेक्टर पे मत जाइए, इनका करेक्टर ढीला नहीं था।
क्या किया गया इनके साथ, जरा समझिएगा। इनकी फेसबुक से और इनके अलग अलग सोशल मीडिया अकाउंट से इनकी फ़ोटोज़ निकाल ली जाती हैं, पिक्स निकाल ली जाती हैं और उन पिक्स को एडिट कर दिया जाता है। और एडिट भी इस तरीके से किया जाता है कि असली और नकली में फ़र्क ना पता लगे। उसके बाद इन पिक्स को यूज़ करके वीडियोस बना दी जाती हैं, अलग अलग पिक्स को एक साथ करके वीडियो बना दी जाती है। और फिर इस आदमी को भेजी जाती है कि हम तेरी जो ये वीडियो है ना, ये तेरे पूरे फैमिली को दिखा देंगे, ये सारे जितने तेरे सोशल मीडिया पर फ्रेंड सबको दिखा देंगे, लीक कर देंगे। अब वो आदमी कहता है जी मैंने तो कुछ किया ही नहीं। वो कहते हैं तो तुझे पता है ना, जिन लोगों के पास ये वीडियोस जाएँगी जरा सोच उन्हें पता है। अब देखिए उस इंसान ने कुछ किया भी नहीं, बिजनेसमैन आदमी है, बट उसके साथ भी ये किया गया और इस आदमी ने भी इन लोगों को पैसे दिए। बट जब पानी सर के ऊपर से चला गया, ये भी पुलिस में चला गया और इसने जाके बोला कि भाई मेरे साथ ये हो रहा है और मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। अगेन सेक्सटॉर्शन का मामला सामने आ जाता है। अब क्या होता है, ये केस जो है ये पुलिस अकेले नहीं करती, ये सीआईडी डिपार्टमेंट में जाता है। और सीआईडी डिपार्टमेंट जब इसके ऊपर रिसर्च करता है, पता लगता है कि जो गैंग इन्वॉल्व है ना वो तो बैंगलोर का है ही नहीं, बैंगलोर का है ही नहीं, बैंगलोर से बहुत दूर, कितना दूर, राजस्थान। राजस्थान में लोग छुपे पड़े हैं जो ये काम कर रहे हैं। वहाँ पे चार लोगों को अरेस्ट किया जाता है और फिर क्या पता लगता है ये तो एक दो मामले सामने आ रहे हैं, ये तो हजारों लोगों को ऐसे लूट चुके हैं, हजारों लोगों को। और वो लोग सामने आते नहीं, क्यों? शर्म। शर्म बहुत बड़ी चीज है ना। अब शर्म की वजह से लोग सामने नहीं आ रहे। अब मैं आपको एक बात बताता हूं, जब मैं इस वीडियो को शूट कर रहा था तो मेरे कैमरामैन ने जब मैंने टॉपिक बताया तो उसने बोला एग्जैक्टली ये तो सर हमारे मतलब मेरे फ्रेंड के रिलेशन में हुआ हुआ है, एग्जैक्टली ऐसा हुआ हुआ है। मतलब उसने बोला कि जो मेरे फ्रेंड है उसके रिलेशन में एक आदमी को बिल्कुल ऐसे ही सेक्स कहते हैं ना सेक्सटॉर्शन के थ्रू फिरौती मांगी गई और उस इंसान ने भी दे दी। अब उसने क्या किया था जरा ये समझना, यहाँ पे जो आदमी इन्वॉल्व था थोड़ी एज ज्यादा थी, उसके बावजूद मैरिड था। फेसबुक पे एक लड़की की रिक्वेस्ट आती है, एक्सेप्ट हो जाती है रिक्वेस्ट, बातें शुरू होती हैं। ये ना मिला इस लड़की से, ना इन्होंने कुछ किया, बट ये जो कॉल रिकॉर्डिंग्स हैं यहाँ पे थोड़े से बहक गए अंकल जी जो भी थे, और ये कॉल रिकॉर्डिंग्स के चक्कर में ही इनसे फिरौती मांग ली गई और इन्हें देनी भी पड़ी। उसके बाद यहाँ पे उन्होंने हेल्प मांगी, पुलिस में केस गया और उसके बाद जाके ये छूटे। बट यहाँ पे देखिए क्या सीन हो गया, घर में सबको पता लग गया, मैरिड थे, ये ऐसा काम वैसे करना नहीं चाहिए, खासकर मैरिड लोगों को। बट अब आपको क्या मैं बताना चाह रहा हूँ, देखो इंटरनेट पे ना क्या होता है, ये लड़का लड़की की तरफ अट्रैक्शन, लड़की लड़के की तरफ अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा है, और इसे मेरे एक वीडियो तो रोक नहीं सकती, बट कम से कम इस चीज़ को हम समझ सकते हैं कि आप ये समझ लीजिए कि अगर आप इस तरीके के कोई भी एक्ट में इन्वॉल्व हैं तो आपको फंसाया जा सकता है, और लोगों को इस वक्त फंसाया जा रहा है। एक गैंग पकड़ा गया भाई, एक गैंग राजस्थान का, एक गैंग, कितने ऐसे गैंग चल रहे हैं। लॉकडाउन के बाद हुआ क्या ना, लोगों का पैसे नहीं है, तो पैसे कमाने के लिए किस हद तक गिर रहे हैं लोग, आप जरा देखिए। अब अगर आपके घर में बच्चे हैं, आपके घर में नौजवान लोग हैं, तो उन्हें जरा समझाने की जरूरत है कि जो वो कर रहे हैं, हो सकता है रात में किसी से चैटिंग कर रहे हो, कोई बात कर रहे हो, अपनी कोई फोटो भेज दें या मिलने जाएं, या हो सकता है इंटीमेट भी हो जाए, और उसके बाद वहां पे रिकॉर्डिंग्स हो जाए। आपने तो सुना होगा लोग होटल्स में जाते हैं, आजकल हिडन कैमरास लगने लग गए हैं, और यहां पे ये जो वीडियोस हैं लीक हो जाती हैं। अब इन्हीं वीडियोस के चक्कर में अगर फिरौती मांगी गई तो किसकी जिंदगी बर्बाद होगी? जरा सी हमारी छोटी बचकानी हरकत से हम अपनी जिंदगी को तबाह कर सकते हैं। और देखो ये समझाना पड़ेगा, अगर आपने इस चीज के लिए थोड़ा सा फॉरवर्ड नहीं हुए ना आप, तो हम और हमारी सोसाइटी बैकवर्ड हो जाएगी। एक बच्चे की अगर लाइफ तबाह होती है, एक बच्चा सुसाइड कर लेता है इस डिप्रेशन में, मेरे घर वाले क्या सोचेंगे? तो बच्चा तो गया ना, उसकी एक छोटी सी गलती की वजह से उसकी जिंदगी खत्म हो गई। तो आज अगर आप इस वीडियो को शेयर नहीं करते और लोगों तक ये बात नहीं पहुंचाते तो उन्हें पता भी नहीं लगेगी, क्योंकि इंटरनल चल रही है सारी चीजें, और ऐसी चीजें कोई सामने लाता नहीं है, शर्म बहुत आती है। बट आपकी वीडियो को शेयर करने से लोगों को कम से कम अकल आ जाएगी और उनकी शर्म बच भी जाएगी। So share this video. See, मेरा काम है कि जो भी इस वक्त सोसाइटी में ऐसी इंफॉर्मेशन है जो आपके काम की है वो आप तक पहुंचाना। अब उसके बाद वो इंफॉर्मेशन आप किस तरीके से यूज करेंगे, it is totally up to you. इसी तरीके की और इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक कर सकते हैं कि आप फ्यूचर की एक भी वीडियो को मिस ना करें। फेसबुक पे आप वीडियो देख रहे हैं, फॉलो कीजिए।
आमच्या चॅनेलच्या नवनवीन बातम्या पाहण्यासाठी व्हिडिओ खाली सबस्क्राईब शब्द तसेच घंटी म्हणजे बेल आयकॉन हे चिन्ह क्लिक करा.